So hello guys, आज मैं explain करने वाला हूँ 1992 की शारुक खान इस्टार रोमेंटिक ड्रामा माया मेम सापको तो इस वीडियो के ने तक जरूर देखना और वीडियो पसना आती है तो वीडियो को like, share और ऐसी ही unique movie explanation videos देखने के लिए इस चैनल को भी subscribe जरूर करना तो चलिए movie के explanation स्टार्ट करते हैं movie के स्टार्ट में हम दो detectives देखते हैं जो एक माया नाम की औरत के death की investigation कर रहे होते हैं और इसी सिलसले में वो उसके घर जाते हैं जहाँ पर माया के पती डॉक्टर चाडू 10 से पूछताच करते हैं वो उसकी और माया की पहली मुलाकात के बारे में पूछते हैं फिर चाडू अपनी story सुनाना शुरू करता है और movie shift होती है flashback में जहां चाडू तूफानी रात में माया के पिता का इलाज करने के लिए माया के घर जाता है वहां पहली बार माया और चाडू की मुलाकात होती है इलाज करने के बाद माया और चाडू साथ में चाई पीते हुए बातचीत करते हैं और एक दूसरे से attach होने लगते हैं अब कुछ दिनों बाद माया चाडू से मिलने के लिए बिमारी का नाटक करती है जिसके बाद माया के पिता चाडू को माया का इलाज करने के लिए बुलाते हैं और चेक करने के बाद चाडू समझ जाता है कि माया को कोई बिमारी वगेडा नहीं है फिर चाडू भी माया को शादी के लिए प्रपोस करता है जिसके बाद दोनों शादी भी कर लेते हैं शादी की शुरुवात में तो सब ठीक होता है मगर धीरे-धीरे माया अची भरकते करने लगती है और चाडू उससे प्यार करता है या नहीं बस यही जानने की कोशिश करती रहती है और यही पता करने के लिए एक दिन जब चाडू बाहर होता है तब माया उसे फोन करती है और फोन पर मदद के लिए चिलाती है और फोन काड़ देती है फिर माया घड का सामान बिखेड देती है और खुद के मर्डर का नाटक करती है वो ये सोचती है कि जब चाडू घर आएगा और माया को इस तरह पाएगा तो वो जी नहीं पाएगा और वो भी खुद की जान लेने की कोशिश करेगा अब घबराया हुआ चाडू घर आता है और जब वो माया को इस हालत में देखता है तब वो पुलिस को मदद के लिए चिलाने लगता है ये सुनकर माया उड़ जाती है और चाडू से नाराज हो जाती है वो उससे कहती है कि तुम मुझसे प्यार नहीं करते और अब चाडू की माँ चाडू और माया से मिलने उनके घर आती है मगर उन्हें माया ज्यादा पसंद नहीं आती और जब चाडू उसकी माँ और माया पुझा कर रहे होते हैं तभी कुछ गुंडे वहाँ पर एक आदमी को मारते हुए पहुचते हैं और माया के सामने ही उस आदमी की गर्दन काड़ देते हैं ये सब देखकर माया बहुत घबड़ा जाती है जिसके बाद वो अकसर बिमार रहने लगती है फिर चाड़ू माया को लेकर किसी और शहर चला जाता है जहां पर एंट्री होती है ललित जिसका रोल शारुक खान ने प्ले किया है ललित को माया पहली नजर में ही बसंद आ जाती है शहर ज्यादा बड़ा नहीं था और सारे ही लोग एक दुसरे को जानते थे और इसलिए ललित और माया भी एक दुसरे को अकसर मिलते रहते हैं अब माया भी ललित से अटैच होने लगती है इसके बाद हम एक शक्स देखते हैं जो रास्ते पर कुछ चीजे वेच रहा होता है वो एक बोतल उठाता है और कहता है जो कोई भी इससे विश मांगेगा तो उसकी विश पूरी होगी बोस उसका मन साफ होना चाहिए माया ललित और चाडू भी वहाँ होते हैं फिर वहाँ उस शहर का डॉक्टर पोलिस वालों को लेकर आता है और पोलिस वाले उस शक्स को वहाँ से भगाने लगते हैं वो शक्स अपना सारा सामान वही छोड़ देता है फिर जो डॉक्टर पोलिस को लेकर आया था वो उस बोटल को छुपके से उठा कर अपने पास रख लेता है अब दूसरे दिन माया ललित को बाहर मिलती है और वो उसे लेकर फिल्म देखने जाता है वो दोनों काफी नजदीक आ जाते है मगर ललित को शेहर से बाहर जाना पड़ता है जिससे माया भी काफी एमोशनल हो जाती है अब हम देखते हैं लाला जी नाम के एक दुखानदार को जो माया को बहला फुसला कर उससे चाडू का घर गिडवी रखवा देता है और उसे पूरे घड के लिए फरनीचर वगड़ा उधार देता है माया भी उसके बातों में आ जाती है और सारा फरनीचर वगड़ा ले लेती है आगे हम देखते हैं रूद्र परताप सिंग को जिसे गन साफ करते समय गलती से गोली लग गई थी उसे इलाज के लिए चाडू के पास लाया जाता है जहां पर वो और माया पहली बार एक दुसरे को देखते हैं जिसके बाद अगले दिन फिर माया और रूद्र की मुलाकात मेले में होती है अब रूद्र और माया भी एक दूसरे के कड़ीब आने लगते हैं फिर अगले दिन रूद्र चाडू और माया को अपने यहाँ इन्वाइट करता है मगर चाडू वहाँ जाने से इंकार करता है लेकिन वो माया से कहता है कि तुम चाती हो तो चली जाओ अब अगले दिन रूद्र माया को लेकर जंगल में जाता है जहां पर वो नदी के किनारे इंटीमेट होते हैं जिसके बाद माया अक्सर रूद्र से मिलने लगी फिर ललित के साथ वो होटेल में खाना खाने चले जाते हैं होटेल में ललित मौका देखकर माया का हाथ पकड़ लेता है और उससे अपने प्यार का इजहार करता है ललित कहता है कि मैं अगली सुभा तुमारा इंतिजार करूगा तुम्हें मेरे पास आना ही होगा और अगले दिन वो माया का इंतिजार करने लगता है काफी देर बाद माया आती है मगर वो उसके साथ नहीं जाती वो ललित को एक लेटर देकर वहाँ से चली जाती है मगर फिर भी माया चाडू से music classes का बहाना बना कर हफते में दो बार ललित से मिलने जाती है लेकिन फिर चाडू को पता चलता है कि उन classes में कोई माया को पहचानता भी नहीं है तो वो ये बात माया को पूचता है जिसके बाद माया को काफी गुसा आता है और वो अपना आपाक हो देती है अब अगले दिन लाला जी माया से अपने पैसे मागने आता है मगर माया कहती कि उसके पास पैसे नहीं है लाला जी कहता है कि तुम्हें पैसे किसी भी हालत में दे नहीं होंगे उसी रात माया एक पार्टी में जाती है जहां ललित भी होता है माया काफी नशे में होती है और वो पाटी के बाद ललित के साथ उसके घर चली जाती है फिर अगले दिन चाडू माया को ढूनता हुआ ललित के घर तक जाता है जहां माया और ललित साथ में होते हैं ललित माया के कहने पर चाडू से जूड बोलता है जिसके बाद चाडू भी वहाँ से चला जाता है अब जब माया घड़ पहुंचती है तब उसे पता चलता है कि लाला जी सारे घड़ के सामान की नीलामी करवाने वाला है जिसके बाद माया लाला जी के पास जाती है और उसक इसी तरह माया वहाँ से भाग जाती है इसके बाद माया ललित से मदद मांगने जाती है लेकिन ललित के पास इतने पैसे नहीं होते फिर माया रूदर के पास मदद मांगने जाती है मगर वो भी माया की मदद करने से इंकार कर देता है अब उदास माया अकेली घर आ रही होती उसी शहर का डॉक्टर और उसके यहां काम करने वाला लड़का माया को देखते हैं और उससे पूछते हैं कि आप कहां थी सब आपको ढून रहे हैं लेकिन माया कोई जवाब नहीं देती अब वहां काम करने वाला लड़का अंदर जाता है और डॉक्टर ने उस दिन जो रास मौत हो जाती है और फिल्म यही पर एंड हो जाती है माया की इतने लोगों से दोस्ती थी मगर वक्त पढ़ने पर कोई भी माया के काम नहीं आया वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना